प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम kaksha 10 ganit Manohar Re अध्याय 7 निर्देशांक ज्यामिति के बारे में अध्ययन करेंगे, जिसमें प्रश्नावली 7 बी के प्रश्नों को हम देखेंगे। प्रश्न 6 तक हम पिछले वीडियो में देख चुके हैं। इस वीडियो में हम प्रश्न 7 से प्रश्नों को देखेंगे। तो दिया है हमारा बिंदु ए माइनस चार तीन बी पाँच दो से खींचा जाने वाला रेखाखंड एक्स अक्ष को किस अनुपात में विभाजित करता है। तो इस तरह के प्रश्नों के लिए हम मानेंगे कि एक बिंदु दे दिया है ए माइनस चार माइनस तीन, बी दिया है पाँच और दो। तो जो अनुपात होगा उसको हम एम वन अनुपात एम टू मानेंगे। इसी का मान हमें ज्ञात करना है। यहाँ पर हम अंतः विभाजन का सूत्र लगाएंगे। अगर यह मान प्लस में आएगा तो अंतः होगा और हल करने पर अगर M one upon M two का मान माइनस में आ जाएगा तो बाह्य बन जाएगा। अब चूंकि यहाँ पर हम देखते हैं उसने दिया है यानी एक्स अक्ष, तो एक्स अक्ष पर y का मान जीरो होता है। चूँकि एक्स अक्ष पर y equal to zero होता है, इसलिए जो सूत्र लगाएंगे y बराबर हम लगाएंगे। तो y बराबर अंतर विभाजन के लिए M one Y two plus M two Y one upon M one plus M two, अंतः वाला हमें लगाना है। तो y का मान कहा है x अक्ष पर y का मान जीरो है, इसलिए zero, M one Y two, तो यहाँ पर हमारा बना एक्स वन वाई वन, ये बना हमारा X two Y two, Y two का मान दो मिला, M two एक वाई वन, वाई वन का मान माइनस तीन मिला, बटे है M one plus M two. तिर्यक गुणा करेंगे, नीचे वाला मान जीरो हो जाएगा, तो बचेगा दो एम वन माइनस तीन एम टू बराबर जीरो। तो दो एम वन बराबर होगा तीन एम टू, पक्षांतर करेंगे माइनस से प्लस होगा एम वन बटे एम टू, यानी इसका इस तरफ भाग और ये जाएगा इस तरफ भाग होगा तो तीन बटे दो हो जाएगा। तो हमें क्या मिला, एम वन अनुपाते एम टू बराबर तीन अनुपाते दो। चूँकि ये मान प्लस में आया अतः बना अंतः विभाजन।
तीन दो अंतः विभाजन, यही हमारा आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या आठ, बिंदुओं माइनस तीन दस छः माइनस आठ को जोड़ने वाले रेखाखंड को बिंदु इतने किस अनुपात में विभाजित करता है? तो हल हल में हमें क्या मिलेगा? पहला बिंदु माइनस तीन दस, दूसरा बिंदु छः माइनस आठ और अनुपात हम मानेंगे एम वन अनुपात एम टू, और जो एक्स वाई का मान मिलता है वो है हमारा माइनस एक और छः। ये हमारा बना एक्स वन वाई वन, ये बना एक्स टू वाई टू और ये बना एक्स वाई। तो यहाँ यदि हम x का मान लिखते हैं तो x बराबर सूत्र हम लगाएंगे अंतः विभाजन का, तो M one X two plus M two X one बटे M one plus M two. X का मान पहला मान यानी माइनस एक बराबर M one X two, X two का मान मिला हमें छः, M two X one, X one का मान मिला यहाँ से माइनस तीन बटे हो गया M one plus M two. तिर्यक गुणा करेंगे तो minus M one minus M two बराबर छः एम वन माइनस तीन एम टू, माइनस तीन का गुणा हुआ तो ये इस साइड आएगा एम वन तो छः एक सात एम वन बन जाएगा। ये तीन एम टू साइड जाएगा तो तीन एम टू प्लस होगा माइनस एम टू, तो बना हमें क्या सात एम वन बराबर तीन में से एक घटाएंगे तो दो एम टू, तो यहाँ मिला एम वन और बटे एम टू, ये इधर जाएगा तो भाग होगा, ये बराबर हो गया दो बटा सात यानी दो अनुपाते सात। चूँकि ये मान प्लस आया इसलिए अंतः विभाजन, अंतः विभाजन, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। चाहें तो हम y वाला मान लेकर भी हल कर सकते हैं, तो दूसरा मान भी लेकर यही मान प्राप्त किया जा सकता है। Thanks for watching. इस तरह की वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें तथा वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।